हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप सभी को ऑनलाइन शाला सिद्धि फॉर्म किस तरह से फिल करना है उसकी पूरी जानकारी देने जा रहा हूं। तो प्लीज़ इस वीडियो के साथ बने रहें, जिससे आपको ऑनलाइन शाला सिद्धि फॉर्म भरने में कोई दिक्कत ना आए। फ्रेंड्स, आपको ये बता दें कि ये ऑनलाइन शाला सिद्धि फॉर्म 2022 और 23 के लिए भरा जा रहा है, तो इस सभी स्कूलों को ये फिल करना होगा। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले तो आपको इस पोर्टल पर आ जाना होगा। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे फ्रेंड्स, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे लॉगिन करने के लिए कहेगा। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे एक आपका स्कूल कोड होगा वो आपको डालना होगा और उसके बाद यहाँ पासवर्ड जो दिया गया होगा आप यहाँ पे डाल लेंगे। अगर किसी कारण आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पर जाकर अपना पासवर्ड रिकवर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम सबमिट करते हैं। जैसे ही आप सबमिट करेंगे फ्रेंड्स, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सारे जो हैं वो टिक आ चुके हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे सभी फॉर्म को फिल कर दिया है। उसी तरह से आपके भी यहाँ पे टिक बच जाएंगे जैसे ही आप यहाँ पे सारे फॉर्म फिल कर लेंगे। अगर किसी कारण कुछ भी होता है तो यहाँ पे नीचे नोट दिया गया है कंप्लीट के लिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे टिक है। नेक्स्ट हमारे पास इन प्रोग्रेस होगा तो आपके पास क्वेश्चन मार्क होगा। अगर आपने स्टार्ट नहीं किया होगा तो आपके पास क्रॉस होगा और not applicable के लिए यहाँ पे इस तरह का साइन दिया गया होगा। सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा फ्रेंड्स, आपको लर्नर्स पे जाना होगा। जैसे आप लर्नर्स पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे learner profile and learning outcomes के लिए ऑप्शन खुल चुके हैं। ये तीन जो हमारे पास यहाँ पे जो ऑप्शन है, ये तीनों को भरना होगा। फ्रेंड्स, इन तीनों फॉर्म को भरने के बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस पे चल पाएंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे आप देख लें यहाँ पे डेमोग्राफिक प्रोफाइल एकेडमिक ईयर 2022 और 23 के है। फ्रेंड्स, आपको ये बता दें कि जब भी आप फॉर्म भरेंगे आप यहाँ पे देख लें कि आपको ईयर कौन सा मेंशन किया गया है। यहाँ पे 2022 और 23 का यहाँ पे आपको पास कैटेगराइज बाय जो है जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो आपको भरने होंगे। यहाँ नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है एससी कितने हैं वो आपको डालने होंगे, एसटी कितने हैं, ओबीसी कितने हैं, वो जनरल कितने हैं और लास्ट में माइनॉरिटी कितने कम्युनिटी के बच्चे हैं वो आपको डालने होंगे। उस तरह से फ्रेंड्स नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लास वाइज जो एनुअल अटेंडेंस जो रेट है, यानी कि आपको जो यहाँ पे अटेंडेंस बच्चों की है वो देनी होगी और क्लास वाइज आपको देनी होगी। देख सकते हैं यहाँ पे क्लास फर्स्ट जो यहाँ पे दी गई है और बॉयज़ और गर्ल्स और टोटल दिया गया। फ्रेंड्स, आपको ये निकालना कैसे होगा अटेंडेंस, आप नीचे चलेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके पास एनुअल जो है हमारे पास अटेंडेंस रेट है वो किस तरह से निकालेंगे, आपके पास फॉर्मूला दिया गया है। अगर आप यहाँ से नहीं समझ पा रहे तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ जो हमारे पास प्रिस्क्राइब्ड इंस्ट्रक्शनल डेज हैं, जो भी स्कूल के डेज होंगे आपके टोटल कितने थे वो आपको यहाँ पे लिखने हैं। उस तरह से हमारे पास नंबर ऑफ बॉयज़, जैसे मान लो कि मैं क्लास फर्स्ट का ही ले रहा हूँ और हमारे पास यहाँ पे 30 बच्चे हैं तो आप यहाँ पे 30 लिख लेंगे और उन सभी बॉयज़ की जो हमारे पास अटेंडेंस कितनी होगी आप देख लेंगे कितनी निकलती है। जैसे इन्होंने निकाली है तो यहाँ पे 6200 यहाँ पे निकाली गई है। उसी तरह से आपको गर्ल्स की भी निकाली है। पहले तो चलो हम बॉयज़ की निकाल लेते हैं, अटेंडेंस कितनी आएगी। देखो नीचे बॉयज़ का लिखा गया है आपके पास यहाँ पे एनुअल अटेंडेंस रेट जो है इज इक्वल टू आप देख सकते हैं total annual attendance of boy, boy की जो टोटल अटेंडेंस निकली है यानी 6200 आपके पास यहाँ पे दी गई है। और नीचे आप देख सकते हैं कि टोटल बॉयज़ के कितने थे, 30 थे और उसको मल्टीप्लाई कर देना है, जो नंबर ऑफ डेज थे, जो स्कूल डेज थे उसके साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे और इंटू हंड्रेड करने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी जो अटेंडेंस है परसेंटेज में निकल चुकी है 93.94 यहाँ पे आई है। उसी तरह से फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे जो गर्ल्स की जो अटेंडेंस थी वो हमारे पास 3650 आई थी और यहाँ पे जो टोटल नंबर जो हमारे पास गर्ल्स थी वो 20 थी इंटू आपके पास 220 डेज़ जो इंस्ट्रक्शनल डेज़ थे। तो फ्रेंड्स इनके साथ मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड तो आपके पास 82.95 परसेंट आ रही है। टोटल ऑटोमेटिकली आपकी आ जाएगी फ्रेंड्स। यहाँ पे हम क्लोज कर देते हैं और आपको दिखाते हैं कि हमने यहाँ पे अपनी अटेंडेंस फिल कर ली है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको भी करनी होगी और नेक्स्ट बटन पर आपको क्लिक करना होगा। फ्रेंड्स जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे जाएंगे तो आपके सामने ये वाला ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे लर्निंग आउटकम का आ गया। ये एनुअल जो है कंसोलिडेट रिपोर्ट्स है, आप देख सकते हैं 2021 और 22 की यहाँ पे मेंशन की है। गलती से भी आप 22 और 23 की नहीं भरना फ्रेंड्स, जो दिया गया है वो आपको वैसे ही भरना होगा। फ्रेंड्स ये आपके पास जो परसेंटेज यानी रिजल्ट जितना भी आया हो बच्चों का वो आपको जो यहाँ पे इस परसेंटेज के हिसाब से देना है कि 33 से अबव कितने हैं, 33 से 40 तक कितने हैं, इस तरह से आपके यहाँ पे कैटेगराइज बाइज दिए गए हैं। और हर क्लास का आपको अपने बताने हैं कि जो हमारे पास इस जो क्लास फर्स्ट के बच्चे हैं वो किस कैटेगराइज में फॉल कर रहे हैं, किस परसेंटेज में आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे एक बच्चा था वो यहाँ पे 71 से 80 के बीच में फॉल कर रहा था और यहाँ पे हम वन डाल दिया। उसी तरह से हमने सारे यहाँ मेंशन कर दिए और जैसे हम सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पे एक मैसेज आ चुका है जो सेव सक्सेसफुली हो चुका है और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स जैसे आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके पास performance in key subjects annual जो है आ चुकी है और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना क्योंकि ये हमारे पास अवेलेबल नहीं होती प्राइमरी स्कूल्स में, ये हायर सेकेंडरी और हाई स्कूल में जो मिडिल स्कूल्स में उनमें ये अवेलेबल है, जिनमें है तो फ्रेंड्स वो अपना यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसके बाद आपको क्या करना है, टीचर्स पे जाना है और टीचर पे क्लिक करना है। फ्रेंड्स जैसे ही टीचर्स पे क्लिक करेंगे आपके पास number of teachers in categorize wise आ चुका है और यहाँ पे आपके पास नंबर ऑफ टीचर जो इन ईच कैटेगरीज के लिए दिया गया है, आप मेल हैं और फीमेल हैं तो ट्रेन कितने मेल हैं आपके स्कूल में और अनट्रेन कितने हैं वो आप डालेंगे। उसी तरह से फीमेल के भी यहाँ पे डालने के बाद टोटल ऑटोमेटिकली आ जाएगा और यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पे सेव सक्सेसफुली आ चुका है और यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपके पास टीचर प्रोफाइल की यहाँ पे एक और ब्लॉक खुल चुका है और यहाँ पे जिन टीचर्स ने लॉन्ग लीव ली है 21 और 22 का यहाँ पे मेंशन किया गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी ईयर दिया गया वो आप अच्छी तरह से पहले इसको देख लें। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितने नंबर ऑफ टीचर्स जो हैं उन्होंने लॉन्ग लीव ली है और शॉर्ट लीव यानी वन वीक तक जो ली है वो आप यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे कोई भी नहीं था हमारा तो यहाँ पे हमने सबमिट पे क्लिक किया और सेव सक्सेसफुली आ चुका है और नेक्स्ट बटन पे हम क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स अब जैसे ही नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पे हम स्कूल इवैल्यूएशन कंपोजिट मैट्रिक्स पे आ चुके हैं और ये आपको भरने होंगे। अब फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास जो हमारे पास सेवन डोमेन्स दिए गए हैं, इन सभी डोमेन्स को आपको भरना होगा और जो है वन बाइज वन वन भरना होगा। अगर आप डोमेन थर्ड को भरते हैं तो वो भरा नहीं जाएगा, इसलिए आप वन से आप स्टार्ट करें, वो सभी जो हैं सेवन के सेवन डोमेन्स भरने हैं। फ्रेंड्स ये हमने सभी भर लिए हैं और आपको हम दिखा देते हैं। फ्रेंड्स ये हमारे पास इस तरह से डोमेन थे और यहाँ पे हमने यहाँ पे जो लेवल वन है ये लो लेवल का है और मीडियम जो है हमारे पास टू लेवल का है और लेवल थ्री जो है वो हाई लेवल का है। आप इस तरह से आप अपने फॉर्म को फिल करेंगे। इस तरह से हमने भर दिया फ्रेंड्स। यहाँ सबमिट बटन पर जैसे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पे डोमेन वन इन्फो जो है सबमिटेड सक्सेसफुली आ चुकी है। हमने सारी इन्फॉर्मेशन इसकी भर ली है।
फ्रेंड्स नेक्स्ट डोमेन पे आप जैसे क्लिक करेंगे आपका नेक्स्ट डोमेन जो है वो ओपन हो जाएगा। इस तरह से हमने ये सेकंड डोमेन जो है यहाँ पे टीचिंग लर्निंग एंड असेसमेंट जो कोर्स स्टैंडर्ड था वो हमने यहाँ पे भर दिया है। फ्रेंड्स इस तरह से आपको भरना है और इसी तरह से हम यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे और हमारा जो डोमेन सेकंड था इन्फो वो सबमिटेड सक्सेसफुली हो चुका है। नेक्स्ट डोमेन पे जैसे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारे पास नेक्स्ट डोमेन आ चुके हैं थर्ड, और इस तरह से हमने इसको फिल किया है और यहाँ पे सबमिट बटन पे हम वापस क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबमिटेड सक्सेसफुली आ चुका है। नेक्स्ट डोमेन आपके पास फोर डोमेन आ रहा है। फ्रेंड्स ये हमारे पास जो है स्कूल एवोल्यूशन कंपोजिट मैट्रिक्स का जो डोमेन है और इस तरह से आपको फिल करना है और सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट डोमेन में चलते हैं तो आपके पास यहाँ पे डोमेन फाइव आ चुका है और इस तरह से हमने इसको फिल कर दिया है। तो इसी तरह से हम नेक्स्ट डोमेन में भी चलते हैं और सेवन डोमेन हमारे पास इस तरह से डोमेन आ रहा है जो स्कूल इवेल्यूशन जो है कंपोजिट मैट्रिक यहाँ पे आपके पास साथ सामने दिया गया है। उसी तरह से हम नेक्स्ट डोमेन पे आपको दिखाते हैं कि स्कूल इवैल्यूएशन जो है कंपोजिट मैट्रिक्स में जो हमारे पास सेवन डोमेन है वो हमारे पास आ चुका है, ये हमने भर दिया और यहाँ पे भी हमने इसको सबमिट किया तो हमारा सेवन जो है हमारे इन्फो सबमिटेड सक्सेसफुली हो चुका है। सर इस तरह से फ्रेंड्स आपको सभी डोमेन्स फिल करने हैं। नेक्स्ट बटन पे हम लास्ट में क्लिक करेंगे तो आपके सामने फ्रेंड्स इस तरह से एक्शन फॉर इंप्रूवमेंट प्लान के लिए एक्शन आ जाएगा। आप क्या जो है एक्शन करना चाहते हो उस पर ये 2022 और 23 का आपके सामने यहाँ पे दिया गया है अकेडमिक ईयर का, वही हम फॉर्म फिल कर रहे हैं। और यहाँ पे मिशन स्टेटमेंट है जो आपने 20 से 50 वर्ड्स का लिखना है, जिसमें आप बताएंगे action for the continuous school improvement plan. आप क्या इंप्रूवमेंट डालना चाहते हो अपने स्कूल में, तो ये आप यहाँ पे एक्शन प्लान में डाल सकते हो। तो नेक्स्ट हमारे पास नीचे डोमेन जो भी हैं आपको यहाँ पे भरने हैं। ये डोमेन जो आपके पास सेवन के सेवन यहाँ पे डोमेन्स आएंगे, हमने इस तरह से भर दिए हैं। यहाँ पे है हमारे पास एरिया ऑफ द इम्प्रूवमेंट, जो भी आप उस इंप्रूवमेंट करना चाहते हो उस एरिया को, तो यहाँ पे हमने डाल दिया है। प्रपोज एक्शन क्या है हमारा, वो हमने यहाँ डाल दिया। उस तरह से सपोर्ट नीडेड, आपको क्या चाहिए सपोर्ट, तो यहाँ पे हमने डाल दिया। नेक्स्ट हमारे पास है एक्शन टेकन, कौन सा एक्शन हम ले रहे हैं, तो यहाँ पे हमने यहाँ पे डाल दिया। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपको सारा फिल करना है और उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे फाइनल सबमिशन के लिए क्या कहेगा, तो आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करके यहाँ पे चेक बॉक्स पे और यहाँ पे फाइनल सबमिशन पे, तो फ्रेंड्स आपके सामने एक पॉपअप मैसेज आ जाएगा और इसे आप ओके कर लेंगे। जैसे ही यहाँ पे ओके किया तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने फाइनल सबमिशन कर ली थी। और अगर आपको किसी कारण जो है अनफ्रीज करना हो डाटा, तो आप यहाँ पे अनफ्रीज पे क्लिक करके डाटा को अनफ्रीज करवा सकते हैं। और इस तरह से हमने यहाँ पे कुछ चेंजिंग नहीं करनी थी, पर आपको दिखाने के लिए यहाँ पे अनफ्रीज पे हमने क्लिक कर दिया कि हमारा डाटा जो है अनफ्रीज हो जाए। तो फिर आपको अनफ्रीज करने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ फाइनल सबमिशन तक करने की जरूरत है। और जैसे ही सब फाइनल सबमिशन हो गया तो आपको ऑटोमेटिकली जो है हमारे पास सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा। फ्रेंड्स इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो रिपोर्ट, अगर अपनी रिपोर्ट देखना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपनी रिपोर्ट चेक कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने जैसे क्लिक किया और हमारे पास जो रिपोर्ट आ चुकी है, इस तरह की हमारी रिपोर्ट थी, ये पूरी की पूरी यहाँ पे रिपोर्ट आपको शो हो रही है। इस तरह से आप पूरी रिपोर्ट देख सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ से हम डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने डाउनलोड कर लिया और डाउनलोड करके तो नेक्स्ट हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपको ये सालाशिदी फॉर्म भरना है। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही था, हम अपनी नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Bye bye, take care.
Yeah.